प्रदेश भर के शहरों में किराए पर मकान लेकर पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट्स के सामने अब मकान किराया को लेकर समस्या खड़ी हो गई है। लॉकडाउन के चलते दो महीने से स्टूडेंट्स अपने गाँव चले गए, लेकिन अब मकान मालिक दो महीने का किराया मांग रहे हैं। साथ ही किराया नहीं देने पर सामान जब्त करने की धमकियाँ भी दे रहे हैं। स्टूडेंट्स की समस्या को लेकर किराया माफी संघर्ष समिति Rajasthan की ओर से प्रदेश भर के जिला मुख्यालयों पर मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन दिए जा रहे हैं और दो महीने का किराया माफ करने की मांग की जा रही है। इसी के साथ स्टूडेंट्स को तीन हजार पाँच सौ रुपये प्रति महीना बेरोजगारी भत्ता देने की भी मांग की जा रही है।
देखिए, जब से कोरोना महामारी आई है तो जो Rajasthan में जो एक गाँव के जो गरीब किसान के बेटे, मजदूरों के बच्चे जो Jaipur में नहीं पूरे Rajasthan में या शहरों में जो पढ़ने का सपना लेके आते हैं, वो पिछले तीन महीने से कमरों में रहे नहीं। कोरोना की वजह से वो अपने अपने गाँव में चले गए। अब ये देखने में आ रहा है कि जैसे ही ये अभी आना जाना चालू हुआ है तो जैसे वो शहरों में आ रहे हैं या फिर वो मकान मालिक के पास फ़ोन कर रहे हैं कि या तो आप अपना सामान लेके चले जाइए, नहीं तो आपके सामान को जब्त कर लेंगे। तरह तरह की प्रताड़नाएं हमारे इन छात्रों के साथ दी जा रही हैं। तो मेरा आदरणीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन है कि हमने आज पूरे Rajasthan में जगह जगह तहसील लेवल पर और एसडीएम को और जिला कलेक्टर साहब को ज्ञापन दिया है। हमने भी आज यहाँ कलेक्टर साहब को ज्ञापन दिया, ये निवेदन किया है कि यहाँ पे घोषणा करें कि कोरोना की वजह से जो Rajasthan के अंदर जो तमाम छात्र पूरे Rajasthan में कहीं भी रहता है, जो पढ़ाई कर रहा है, जो बेरोजगार है, उसके किराए की माफ की घोषणा करें कि मकान वाले को उससे किराया।